जुमेटो का एक मामला सोशल मीडिया पर छाया हुआ है इस पर रोज कुछ ना कुछ नया आता रहता है इस मामले के बारे में अगर आपको ना पता हो तो बता दे कि एक मॉडल ने जुमेटो के एक डिलीवरी बॉय पर हमला करने का आरोफ लगाया है जिसके बाद सोशल मीडिया भी दो भागों में बटा हुआ है एक जो हितेशा चंदराणी के साथ है और दूसरा जो डिलिवरी बॉय के साथ खड़ा है अब इस मामले में एक नया वीडियो सामने आया है जिसने सब कुछ बदल कर रख दिया है आये जानते हैं नए वीडियो में क्या है हितेशा चंदराणी के आरोब के बाद दिलिवरी बॉय कामराज का भी एक वीडियो वाइरल हुआ था जिसमें वो रो रहा था और अपने बारे में बता रहा है लेकिन इस बार जो वीडियो वाइरल हुआ है वो हितेशा चंदरानी का है जिसे देखने के बाद लोगों की हसी नहीं रुक रही है इस वीडियो को एक गाने के साथ एडिट किया गया है जो इसे और भी मज़िदार बना देता है जैसा कि इस वीडियो में देखा जा सकता है कि हितेशा चंदरानी का वीडियो तुड़क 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 तुण तादादा गाने के साथ ऐसा बनाया गया है जिसे देखने के बाद लोगों की हसी नहीं रुक रही इसी के साथ साथ एक और वीडियो वाइरल हो रहा है इस वीडियो में लड़की के हाथ पर लगी चोट को दिखाया गया है इसमें बताया गया है कि जिस दिन ये मामला हुआ था लड़की के हाथ पर कोई निशान नहीं था लेकिन हितेशा चंदराणी ने एक news channel से बात की तो वो इस निशान को दिखा रही थी और बोला कि ये चोट उसी दिन आई है जब उसने मुझे lift से निकलते हुए धक्का मारा लेकिन इसी वीडियो में पुराना वीडियो भी जुड़ा हुआ है जिसमें वो चोट का निशान नहीं दिख रहा है नहीं हो रहा था तो उसको कोई option नहीं दिखा और आप देख सकते हैं यहाँ पर यह मेरे को scratch है जो उसी दिन आया है मेरे हाथों पर जब उसने मुझे lift से निकलते हुए धक्का मारा खबरों को लेकर आपकी क्या राय है हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन बटन दबाए ताकि हर खबर जल से जल्द आप तक पहुंच सके